हेलो एवरिवन, विलकम टू माई योटुब चैनल, आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में और फ्रेंड्स अभी अभी जो है, एहमदाबाद जोन का रिजल्ट जो है वो अपडेट हो चुका है और दोपैर वाली वीडियो में मैंने आपको सिकंदरवाद का एनलेसेस दिया था सिकंदरवाद में 12 तारिक में 68% स्टूडेंट पास हुए थे और 13 तारिक में 64% स्टूडेंट जो है वो पास आउट हुए थे एहमदाबाद की तो एहमदाबाद की वेबसाइट पर यानि की वेस्टर रेल्वे मुंबई की वेबसाइट पर रिजल्ट अपडेट हो चुका है और यहाँ पर देखो 13 तारिक का जो रिजल्ट है लेकिन जिन स्टूडेंट का भी बारा तारीक को पीटी था वो एक बार ज़ुआरा जरूर चेक करें क्योंकि कुछ ना कुछ चेंजिस यहां पर जरूर हुए है और जो भी चेंज हुआ है अगर आपका कुछ भी चेंज हुआ है तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी जरूर बताएं अभी क्या है कि मैंने सारे जो पीडियेफे वो डाउनलोड करके और इनका जो परसेंटेज है वो निकाल लिया है क्योंकि ज़्यादा लंबा वीडियो करने से कोई फायदा नहीं है इसलिए मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ तो यहाँ पर एहमदाबाद का जो एनलेसेस है वो कुछ इस परकार से है अगर ग्यारा तारीक काम देखते हैं तो ग्यारा तारीक को यहाँ पे जो है काफी ज़्यादा स्टूडेंट यहाँ पे फेल हो गए थे और जो पासिंग परसेंटेज था वो 67% का बना था सेकिंड देगा 80% स्टूडेंट आज यहाँ पे पास होए हैं तो कही न कहीं देखो जितने ज़्यादा स्टूडेंट पीटी में पास होते हैं उतना जो है पीटी के बाद कट आफ बढ़ने के भी चांसे रहते हैं तो यह बात भी आपको अपने माइंड में रखनी होगी तो यहाँ पर मैंने आपको अपडेट दे दिया है सिकंदरबाद का मैंने अपडेट दे दिया था सिकंदरबाद का जो रिजल्ट है वो 70% से नीचे ही चल रहा है और बागी एमदबाद का रिजल्ट आप देख सकते है 70% को क्रॉसकर रहा है passing percentage बागी जो भुगनेशोर का result है वो तो आप लोगोंने देखी लिया 49% student बापर overall qualify कर रहे हैं तो ऐसी अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर लिए बहुत छोटे से वीडियो में आपको complete information हमेशा provide कर आता हूँ बाकि आप लोग मेरा telegram का group भी join कर लिए जो उसका link मेंने description में दिया है वहाँ पर ये सारे PDF में अभी upload कर देता हूँ आप जाके वहाँ पर भी देख सकते हैं